हेलो डेर शुडेंट्स आप पढ़ रहे हैं फिजिक्स विद राहुल गिरी फिजिक्स विद राहुल गिरी तो आज का जो मेरा वेडियो है क्लास 11 के शुडेंट्स के लिए वे शुडेंट्स जो इस समय लॉक्डाउन की स्थिती में क्लास 10 का एक्जाम दे दिये हैं और 11 में एडिमिशन लेने के लिए एक दम बिलकुल उत्साहित हैं लेकिन लॉक्डाउन की विज़े से घर पर बैटे हुए हैं पढ़ना तो चाह रहे हैं लेकिन उनके लिए इसमय औस नहीं है तो हम लोग यह कोशिस कर रहे हैं कि उनको घर बैठे कुछ पढ़ने की विवस्था की जाए तो हम लोग वीडियो बना रहे हैं आप लोगों के मिलेगी क्या क्या प्रणेक मिलेगा क्या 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 आवसक्ता होंगी सारे चीज़ें जिसे अब आते हैं 11 में सबसे पहले आपको यहां पर कि मिजर्मिंट्स के बारे में बता जाता है कि फिजिक्स में फिजिकल कॉणिटीज के बारे में बता जाता है क्या है फिजिकल कॉणिटीज यूज होती है जिनकी हिर्प से इनको इस्टेबिलिस किया गया है बनाया गया है बताया गया है जैसे न्यूटन का लॉव आप लोग पढ़े होंगे या सुने होंगे कि यूनिवर्स में जतनी भी बॉडिज हैं सभी एक दूसरे पर attractive force अपलाई कर रही है attractive force अपलाई कर रही है यह attractive force तो physical quantity है जिसके measurement की जरुद पड़ती है और यह बताए कि यह force की value मास पर depend करती है बीच वी distance पर डिपरेंड करती है तमाम चीजे हैं आप लोग 9 में या 10 में कुछ पढ़े होंगे, force के बारे में, work के बारे में, velocity के बारे में, distance के बारे में, displacement के बारे में, ये सब क्या हैं, ये सब की सब physical quantities हैं, क्या हैं? इनके मिजर्मेंट की रिक्वार्मेंट होती है तो आप लोग इसमें मिजर्मेंट के बारे में पढ़ेंगे और मिजर्मेंट करने में है विक्टर से आप सबसे पहले जब आप विक्टर पढ़ेंगे तो विक्टर के जरीए आप सारी चीज़ें को जिसे इसमें आगे कानेमेटिक्स पढ़ना होता है डानेमिक्स पढ़ना होता है सारी चीज़ेंगे कानेमेटिक्स क्या है विक्टर के मादिन से कैसे समझ माएग विक्टर क्या चीज़ है अभी तो सिर्फ आप नाम सुन सकते हैं डेटेल तो आप देरे देरे विक्टर के बारे में मतलब विक्टर में आप पढ़ेंगे कि कोई फिजिकल क्वानिटी को रिपेजन करने के लिए क्या क्या चीज़ों की रिक्वार्मेंट होती है डारेक्शन इन सारी चीज़ों के बारे में आप पढ़ेंगे और उसके बाद आप आप आएंगे मोशन इन टूडी आप कोई बॉड़ी मोप प्लेंड में मूप कर रही है तो एक्स वाई को रिस्पेक्ट मांते हो एक्स वाई के रिस्पेक्ट उसकी पुजिशन डेसाइड करना ये चीज़ें आप पढ़ेंगे और देखेंगे की प्रॉब्लम मतब लॉज आप मोशन के कुछ प्रॉब्लम जो कापी हार्ड है वर्प और इनर्जी पढ़ने के बाद वो प्रॉब्लम से ठोड़ा एजी हो जाते हैं तो बहुत ही अच्छी चीज़ है उसकी बाद आप आप आजाएंगे तो तमाम चीज़ें आपको इलेमेंट में इस तरह से मिलती रहेंगे और सभी चैप्टर्स में आपको विक्टर की जुरूद पढ़ती रहेगी विना विक्टर के आपको कहीं पर भी आपका कल्यार्ण होने वाला नहीं है तो इसलिए मैंने यह सोचा है कि सबसे पहले आपको विक्टर स्टाट अप करेंगे हैं हां एक तरह आपको विक्टर से स्टाट अप करा जाएक है एक तरह आपका मैथमेटिकल टूल से स्टाट अप होगा है ना दो तरह की वीडियोज बनेंगी एक साथ में पहलाल चलेंगी हैंना तीन दिन वीडियो जो आपको भी मिलेंगी जहां तक मुझे उमीद है विक्टर पर और नेक्ष्ट थ्री डेज में आपको मिलेंगी mathematical tools पर दोनों साथ में चलेगा क्या कि विक्टर की भी उतनी importance है mathematical tools की भी उतनी importance है उसके बाद measurement की importance है सारी चीज़ा आप पढ़ेंगे तो आई यह हम start up करते हैं विक्टर की वे यह विक्टर क्या चीज़ है तो आप पढ़ रहे है physics विद्राहुल गिरी इसमें सबसे पहला में start कर रहे हैं विक्टर तो भी आप फिजिकल quantity होती है मैंने बताया ऐसी quantity जिनका measurement आसाने क्या जा सकता है इनके measurement की requirement करती है उन्हें फैच्वल क्याटीज कहते हैं जिसे वह गया फोर्स हो गया मास हो गया time हो गया work हो गया टॉर्क हो गया तौम ऐसे फिसकल क्या अवलेबल है लेकिन इन फिसकल क्वांटीज का डिवाइडेशन की आजा रहा है on the basis of its representation इन फिसकल क्वांटीज को कैसे रिप्रेजेंट क्या जा सकता है उस पर बेस्ट इनको 3 categories में divide किया गया है कितनी में 3 categories में first scalar second vector and third tensor किसको divide किया गया है physical को अ गया स्केलर क्या है इस केलर एक एसी फिस्कल कॉंटी है जिसको रिप्रेजेंट करने के लिए सिर्फ उस्री मेगनिटूड की रिक्वारिमेंट होती है मार्केट जाने के लिए आपको पोजिशन आप मार्केट तो बताने पड़ेगी न मार्केट वो एस्ट में है कि वेस्ट में नौर्थ में है या साउत में जाने पड़ेगी तो जब पॉजिशन फिशिकल कॉनेटि हुई उसको बताने के लिए magnitude के साथ direction की requirement है तो यह position vector quantity हो जाएगी क्या हो गई है vector quantity हो गई mass scalar quantity हो गई mass scalar quantity हो गई work scalar quantity है सिर्फ magnitude बताना एनब है but force vector quantity है कहा गया कहा गया कि आप 10 newton का force लगाएंगे तो body को कमरे से बाहर ले जा सकेंगे लेकिन जब तक यह नहीं बता जाएगा कि force किस direction में लगेगा तब तक वो force objective नहीं होगा वो अपना work नहीं कर पाएगा यानि force को completely represent करने के लिए magnitude के साथ direction भी जरूरी है magnitude के साथ direction भी जरूरी है कहा जाएगा कि दरवाजी के दिसाफ जी तरफ दरवाजा है उस तरफ आप 10 newton का force लगाएंगे तो इस object को आप अराम से बाहर ले जा सकेंगे तो इसके लिए जरूरी क्या है जरूरी है मैंने टूट के साथ साथ direction तो force is a vector quantity speed अगर आप कहते हैं कि सडक पे वह कार 10 km per hour की speed से जा रही है तो यह तो अंदाजा लग जाएगा कि वह वह वन आवर में कितना digital ले रही है उसका यह पता चले जाएगा लेकिन यह नहीं पता चलेगा कि किस direction में जा रही है कहां जा रही है तो speed सिर्फ आप अगर magnitude बतलाते हैं तो speed है और वह सेदर quantity है लेकिन अगर आप कहते हैं कि कार सब्सक्राइब करने में कहीं नहीं करेंगे यानि मेरे टूट के साथ डारेक्शन में बता दिया गया है तब वह परफेक्ट हो गई है अब इसको speed ना करके विलोस्टी बोलेंगे क्या बोलेंगे विलोस्टी बोलेंगे लेकि पहरे क्या बोला था speed बोला गया था इस शिर्फ magnitude बताया गया उससे सिर्फ यह अंदाजा लगा जा सकता है कि इतना लगना किसी इसे पीछे अगर हम लगे तुसको पकड़ने के लिए हमें अपनी speed कितनी करनी वह अंदाजा लगा सकते हैं तमाम चीज़े पता उसे ही होती है कर परमिस्ट होता है लेकिन eject location पता नहीं करा जा सकता है eject location पता करा जा सकता है अगर उसके साथ direction में जोड़ दिया जाए और तब उसको speed ना बोल करके velocity बोलती है ऐसे ही तो दोनों बाते में रखता है आपको समझ ना गया इसके लगा quantity क्या है which requires only magnitude to represent completely vector quantity क्या है it requires magnitude and direction to represent लेकिन यहाँ पर एक सर्थ और होती है एक सर्थ और होती है magnitude direction हो साथ में या quantity vector addition rule को follow भी कर दे normal यह जो algebraic addition rule है उस rule से इस quantity को add नहीं क्या जा सकता है तब यह vector quantity हो भी जैसे कहा जा electric current इसके पास direction भी होती है इसके पास direction भी होती है लेकिन यह vector quantity नहीं है क्यों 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 क्योंकि यह vector addition rule को follow नहीं करती है magnitude भी है direction भी है फर वट यह vector addition rule को follow नहीं करती है इसलिए vector quantity नहीं है यह vector addition rule क्या है यह पहले पहले वेक्टर समझा ले ना यह दरे चलती है addition की तरफ अराम से चलती है जलती बाची नहीं है अराम से समझो वेक्टर addition rule कहता है इधर से 4 ampere की current आ रही है इधर से 3 ampere की current आ रही है तो आगे अगर single wire है तो vector addition rule यह कहता है कि आगे 5 ampere की current जा सकती है यह vector addition कहता है लेकिन actual में देखा जाए real में देखा जाए क्रिचव जंसन रूल लगा के देखा जाए तो आता है कि यहाँ पर C1 ampere की 4 plus 3 C1 यहाँ पर normal algebraic rule applicable है vector addition rule applicable नहीं है यह गलत हो जाएगा यह सही हो जाएगा इसलिए इसको हम direction होने के बावजूद भी scalar quantity कहते है बस समझ रहे हैं तो ऐसे कुछ quantities हैं जिनके पास direction भी होता है magnitude भी होता है फिर भी इसके लिए होती है क्यों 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 वो विक्टर addition rule को follow नहीं करती है तो विक्टर addition rule क्या है इसको भी आगे पढ़ेंगे फिले देखें तो इस तरह इसे scalar quantities जाएसे quantities हैं जिनको represent करने के लिए के लिए manitude की requirement होती है नाम जानते रहो है ना पर तीसरे तरह की quantity होती है और यह nine dimensional होती है इसको represent करने के लिए matrix की requirement होती है यह बहुत भ्यानक बहुत भ्यानकर quantity है इसके बारे में जाजाना जाए उसे पितना जानो यह tensor quantity तेंसर एक physical quantity है nine dimensional quantity है रेपिंट करने के लिए three by three matrix की requirement होती है जैसे इसके example है डालेटिक कॉंस्टेंट के बारे में तो आप जब पहुंचेंगे 12 में तो electrostatics में पढ़ेंगे इतनी जल्दी घवराईये न अब यहां पर तो आपको शिर्फ नाम जानना हिये न अब डालेटिक कॉंस्टेंट इलेटिक परमिटिवटी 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 तो इस तीन तरह की होती है न हमको इस त्रह को नहीं करना है छोड़ते हैं सब्सक्राइब को सिर्फ और सिर्फ पढ़ना है तो आते हैं सीधा टॉपिक पे ज्यादा बगेती नहीं टॉपिक टॉपिक चलेंगे और एक दम जीरो लेबल से हीरो लेबल तक यानि कम्ट्यूटी लेबल तक ले जाएंगे हाँ आपको हर वीडियो में लगतार बने रहना पड़ेगा सैज चलेंगे कदम से मिला कर चलेंगे जीरो लेबल से अपको लेकर के हम कम्ले प्रवाह बरतेंगे फिर हमारा वीडियो देखना आपके लिए बेकार साविच हो चाहते हैं लाइप में कूस डिसाइड करना चाहते हैं आप वीडियो बनी है आज हमारा आपके सामने लगभग फर्स्ट रे है चप्रे स्टाड किया जा रहा है आज आपको ज्यादा कुछ प्रश्चों आएगा उसको भी दिखिए देख करके important points को note करते चलिए notes बनाते चलिए है ना क्योंकि notes ही आपका एक परमतियार होता है notes है तो आपके पास थाकत है और उसी के basis पर आपको जो seat मिलेगी DPP मिलेगी या आप book लेकर रखे हो आप solve करोगे questions को हम भी करवाएंगे उन questions को base बनाते हुए आप नए-nay questions को करिएगा क्योंकि practice ही सारी चीज है आप practice करते चलोगे तो board में competition में दुनों में अच्छा करोगे और लेकिन अगर आप practice नहीं करोगे आप बोर्ड किसी तरह से पास करोगे फिर त्यारी करोगे किसके बार लॉट करके फिर भी या भी सी करोगे आपका लब्स कर आई-ए-ट या नीट है आप वो नहीं कर पाऊगे तो रूख करना है आज से ही आप इस्टाट अप से आप अपनी कमर कसी है और बहुत ज्यादा नहीं मेडियम लेबल की मेहनत अना डेली की दो-चार घंटे की पढ़ाई धर पर आराम सैब कीजिए वीडियो लेक्चर देखिए उसको धार सब्जेक पर एक गंटे आदे गंटे की practice करते चलिए फिर उसके ब पढ़ा वेक्टर्स और दोस टाइब आप इसका कोंटेश विच डिरेक्शन और मेगनिटूड बोथ पोजीशन किसी भी प्लेस का पोजीशन अगर हमें बताना है तो वह एक वेक्टर कॉणटेश में डिरेक्शन में बताना पड़ेगा displacement force velocity और बताइए एक्सलेरेशन, इम्पल्स and मोमेंटम, टॉर्क एक्सप्रा, औरुक्स अब आई आई इसके कि डिप्रेशेंटेशन की बाप करते कि विक्टर基本 डिकों करते को सब्सक्षाइं shouldot और आप रिप्रेजेंटेशन कैसे रिप्रेशर करते है ऊब लड़र जगा और एक तो हम्ेदính ली कुछ लिख रहे हैं तो इसमें इसका symbolic representation क्या है और दूसरा इसका geometrical representation क्या है तो आईए symbolic और geometrical representation दोनों बताते हैं जैसे हमें बताना हुआ फोर्स ejecting on a body आप 50 Newton इस्ट फिप्टी न्यूटन का फोर्स इस डिर्क्शन में वर्क कर रहा है तो फिप्टी न्यूटन क्या हो गया यह हो गया magnitude क्या हो गया magnitude और इस्ट क्या हो गया यह direction इसका symbolic representation जो होगा वो क्या होगा फोर्स को एक symbol से रेप्रेजन करेंगे जैसे capital F से से रेप्रेजन क्या करते हैं किस से capital F से रेप्रेजन क्या करते हैं symbolic representation हो गया यानि अब फोर्स लिखने को जाए लिखेंगे capital F is equal to 50 Newton East नेक्स्ट जिमेट्रिकल रेप्रेजेंटेशन जिमेट्रिकल रेप्रेजेंटेशन क्या होगा बहिए जिमेट्रिकल रेप्रेजेंटेशन इसका एक arrow से किया जाता है किसी की जाता है आइरो से आइरो आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं एक arrow ये विक्टर क्वानिट्रिकल रेप्रेजेंटेशन इसका हेड हुआ करता है एक इसकी लेंथ हुआ करती है और एक इसका हेड हुआ करता है ये एक इसकी लेंथ हुआ करती है और इसका हेड हुआ करता है लेंथ क्या रेप्रेजेंट कर सकती है विक्टर के मैगनिटोड को रेप्रेजेंट कर सकती है और हेड क्या रेप्रेजेंट कर सकता है हेड इसके डिरेक्शन Tyson कर सकता है किसको रिप्रियुन कर सकता है डाइयक्शन को सब्सक्राइब करता है चार्पटा है जो इसकी लंथ है ज्यान देजेगा इस तरिके इस तरिक ah आ जू magnitude रिप्रेजन करती है बात समझ रहे हैं कैसे उसके लिए हमें proper scale भी मानने के जरूरत परती है उसके लिए मुझे हमें जो है proper scale मानने के जरूरत परती है क्योंकि हमारे पास कौन सा scale है जिसे हम 50 Newton की 50 Newton length की line draw करेंगे उसके लिए हमें scale मानना पड़ता है क्या करना पड़ता है scale कुछ लोग scale मानने में ही बहुत बढ़ी गलती करते है फिलहाल जब हमको graphically solve करना पड़ेगा तो वहाँ पर scale मानना पड़ेगा graphically जल्दी solve करती नहीं लेकिन जब हम live में जाते है प्रैक्टिकल एक्सपरिमेंट वगरा करते हैं तो वहाँ पर कुछ काल्पूलेशन से में graphically according करना पड़ता है तो वहाँ पर scale मानना पड़ता है scale मानना पड़ता है तो इसके बात नहीं है देख लिए जिसे फिप्टी न्यूटन को अमेरे पें करना है ह्लाइज दो रहेंगे संतिमेटर में बात करेंगे 5 सेंतिमेटर यह संतिमेटर कुछ आईसा दरौ करेंगे आंगangen किस नंबर सी एज़ेयर डिबीजिवल है हाइ़। यह तैंसे में बिविजबल है ति हम एहनं में सा कोई यह लीक ले लेते हैं ही कि मम ध्रके की वन सेंटी मिट डी और सेंटी मीटर लाइन पाइब नुटर्न गीघेता प्रिफिटा शेंटी मीट्रे करने के लिए कितना सेंट्रीमेटर लाइन की जरूत पड़ेगी भाई बोलो फाइब से डिवाइड कर दिए प्रिप्टे को आएगा टेन मिस्टेन सेंट्रीमेटर के लाइन किधर ड्रा करेंगे लिखा ये देखिए डारेक्शन को जानने का तरीका हमारे राइट हैंड में इस्ट होता है लेक्ट में क्या है वेस्ट और अफ नौर्थ डाउं में साउथ ये देखिए इस तरीके से कितने सेंट्रीमेटर के लाइन ड्रा करनी थी 10 2456 Tudo इट नाइन टेन टेन सेंट्रीमेटर के लाइन ट्रॉकर दिया है इस डिर्क्षन में रिप्रिजन करना है जम एरो का हेड लगाएंगे वो इस डिर्क्षन लगा जाएंगे यह हो गया 50 न्यूटन इसको अब लिख सकते हैं तेल एबी एबी और इसे हम एफ इसकल टू ऐसे ब जाए हेड को बी से लिखा गया है उस वेक्टर को हम ये उपर यह सकते हैं तो हम चाहिए इसको देखें और यहीं बार समझ महाएंगी इसका मतलब भी इसका मतलब भी है 50 न्यूटन इसका मतलब प्रेजेंटेशन है और ये ये सिंबोडिक रिप्रेजेंटेशन है ठीक मुझे रखता है आपको ये बात समझ्वाए गई होगी कि वेक्टर को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं तो दो तीन एक्जाम पर आप लोग करिएगा या कहिए मैं एक दो और बता देता हूं जेकिए ज नौ्टैस्ट कि मेरे समय से नौर्फस्ट का मतल्ब युझे कि ये वज़ाता है तो 20 मीटर पर सेकिंद्टी मीट्र सेकिंड्य के लिए नौम के लिए तो फूर मीट्र पर संट्रम्ली पर सिंद्ध की डिवाइड करें यह थे देखिए नौर्थीस्ट ये नौर्थीस्ट के संद्मेटर की लाइन है इस तरह से त्याइब की लाइन नॉटीटक से में ड़ो यह 20 मीटर पर सेड नॉर्फीस्ट रिप्रेजेंट कर रही है यह लाइन यह है जियोमेट्रिक एक रिपरेंटेशन मुझे लगता है क Crashly करेंगे को सुखरना गया होगा साओ を चाहे इंपल मूमेंटम कर गया कर सकते है अचिवर्स इस त्रह किस आज हमने जाना के विक्टर क्या है जिनने कासे करते हैं कि नेक्ट लेक्टर में जानेंगे कि विक्टर क Jonah कितने टाइप का विक्टर होता है क्या इसका डिवाइडेशन है और उन्हीने क्या रिलेशन है इस सरे चीजे हम नेक्स जबढ़ेंगे झेनकर जरूर आप लोग इसको subscribe कर ले जिए कि हम हमारी हर वीडियो आप लोगे तक पहुंचती रहें लाइक भी करिएगा अगर आपको समझ माती है चीजे और जो भी बात है समझ माया है कि नहीं आजा है क्या है कैसे है आपके कोई कुश्चन से कमेंट बॉक्स ने आप जरूर लिखिएगा और कमेंट बॉक्स में अग रहेंगी कोई प्रब्रम नहीं होगी और हमको भी सलतुष्टी होती रहेंगी हमारी पढ़ाई भी बात में हमारी बताई भी बात में आपको समझ में आ रही हैं ओके स्टुडांट्स थिंक्यों पाकिंट नेक्स टेग